हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में कैमरा मिसिंग है तो इसको कैसे फिस करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गाई यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए यहाँ पर कैमरा डिवैस मिसिंग है तो इसको कैसे सॉल्व करना है कैसे फिक्स करते हैं कैसे वापस लेकियान है वह में आपको बताऊंगा इसके लिए इस विंडो को आप सबसे पहले कर दीजिएगा इसको फिक्स करने के लिए बहुत सा तरीक है इनमें से आपको कुछ त करने के बाद यहां पर आपको देखी जाएगा इसको पर आपको क्लिक कर देने किले करते ही इस तरह से विंडु ओपन हो जाएगा आप आपे सबसे पहले यह चेक कर ली जैगा चाहिए यहां से आँड होना चाहिए यदि आपको केस में इस से camera on होना चाहिए यदि नहीं on है तो आपको manually यहां से camera on कर देने तो यह चीच चेक कर लिजेगा इसके बाद आपको क्याकर नहीं यहाँ पर आपको क्लिक करने क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको क्याकर नहीं यहाँ पर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से window open लिए यहां के आपको धुट भील करते हैं इसी तरह आपको देख होателяं यहां के लिए रिखेंगे तो आपको क्याकर नहीं होता है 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 तो आपको क्याकर इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा, आप आपको यहाँ पर स्कॉर्ट अन करने के बाद यहाँ पर आपको दिखी जाएगा टूर वाल सुट इसको पर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा, अपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा Bluetooth, इसके ओगे आप देखेंगे तो यहाँ पर रन होगा, तो आपको क्या कर दिने, क्लिक करते हैं, इस तरह से आटोमेटिक तुर्बल सुट होना शुरू हो जाएगा, इसके बाद इस तरह से विन्डो आएगा, तो आ यहां पर आपको दिख जाएगा कैमरा यहां पर दिखेगा इसके ऊपर भी आपको किलिक करके इसको टर्बल सुट कर लिजेगा अब आपको क्या करना यहां पर दिख जाएगा वीडियो प्लेवैक यहां पर देखेंगे तो यहां पर रन होगा तो आपको क्या करना यहां से इसको आपको टर्वलशूट्ट कर लेना है यहां से आपको टर्वलसूट कर लिजेह गा तो इस तरह से यहfach नए तर्वलसूट कर लेदा है अब आपको कहा किन है यहां पे इसको बहं अपर डॉल्डफ करने के बाद यहां पर दिख़ जाएगा क्लोज करने के बाद आपको क्याक्याँ चेक कर लेना आपको case में जो यह पॉलाऊ मारा था यह पॉलाऊं सौल हो गया होगा अम ऑन लिजे फिर भी आपको पॉलाँ सौल नहीं होता है'S तो आपको क्याक्याँ के नहीं यहां Out इसके बाद यहां पर आपको CMD टैप कर देने कमांड पॉरॉब इसके बाद यहां पर आपको दिख जाएगा रहने मिश्टर इसको पर आपको खिली कर दीने कि इस तरह से विंडु पल जाएगा अम और लेजिए यदि आपको केस में भी इस तरह से विंडु पन होते ता tap कर लेने, इसी तरह आप tap कर लीजएगा जैसा मैं tap कर रहा हूँ यानि तो आप कह कीजगा इस वीडियो को pause कर दीजगा, pause करने के बाद जैसा मैंने ट्व किया, वैसे team कर लीजगा, इसके बाद आपको कहीखने, यहाँ पर आपको enter कर दिना, इंटर करती है आपके case में भी इस तरह से scan हो जाएगा, यदि run होने के बाद, जदि आपके case में कोई problem होगा, तो यहाँ पर detect हो जाएगा. नहीं भी हो गएत है, तो इसके बाद आपको एकित करना है, इसके बाद यहाँ पर आपको इंटर कर देने, इंटर करते हैं इस तरह से कमांड रन हो जाएगा, इसके बाद इस तरह से कमांड यहाँ पर आकर रुक जाएगा, अब आपको क्या करने, यहाँ पर फिर से आपको टैप कर देने, जैसा मैं टैप कर रहा है, exact वैसे ही टैप कर उसको आपको capital में tap करना है जो letter small में tap किया है उसको आपको small में tap कर लेने अब आपको क्या करना है जैसा मैंने tap किया वैसा ही आपको tap कर लेने इसके बाद यहाँ पर आपको enter कर दिने इंटर करते ही इस तरह से command run हो जाएगा रन होने के बाद आपको क्या किना यहाँ पे 100% कम्पलीट होने तक आपको वेट करना है 100% कम्पलीट होने के बाद यहाँ पे आके रुक जाएगा आपको क्याकरन है यहाँ पे टैप कर देने 100% complete होने के बाद यहां पर आके यह करसल रुख जाएगा आप आपको क्या करने इस बिंडो को यहां से close कर देने close करने के बाद आपको क्या करने system को जरूर आपको restart कर देने हमार होने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपके case में जो यह प्रोपल्र का क्या करने करने PC के अंदर香華 browser आपको open कर लेने के बार आपको क्या कोने यहां पर Google open लेने Google Open करने के बार आपको क्या करने आपको केस में जिस भी company का motherboard है जिसके अंदर ये problem आ आ रहा है यानि तो जिस भी Nord को مaire लेगो जिस ते झमें उन्हे के पर भी रहा है उसका रापनी यापने कमपनी या जो भी मधरबोर या जो भी कैमरा होगा उस यहाँ से आफको डानलोड करने के बाद आपको कहा करने के बाद दो को ड्राइबर डाउनलोड करके मैनुवाली आपको इंस्टॉल करने के बाद आप चेक कर लिजेगा आपके कीज में जो यह पॉलम आ रहा था यह पॉलम सॉल हो गया होगा आपको क्या करने स्टार्ट को पर आपको रैट किलिक करने इसके बाद यहां पर आपको दिख इस तरह से विंटो ओपन हो जाएगा अब आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर आपको दिख जाएगा इसके बाद आपको क्या करने यहां पर आपको एक्षन दिखेगा इसके बाद यहां पर आपको दिख जाएगा इसके बाद यहां पर आपको दिख जाएगा इसके क्या करना है यहाँ पर नेक्स पर क्लिक करने के बाद यह विंड़ो ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर नेक्स पर क्लिक करने के बाद यह विंड़ो ओपन हो जाएगा यहाँ पर नेक्स पर क्लिक करने के बाद यह विंड़ो ओपन हो जाएगा यहा आपको दिख जाएगा image device इसको पर आपको किलिक कर लेने हैं इसके बाद यहाँ पर आपको next पर क्लिक करने के बाद इस तरह से window open हो जाएगा आप यहाँ पर चेक कर लिजएगा आपको case में जिस भी company का manufacturer होगा यहाँ पर आपको दिख जाएगा उस company के हिसाब से यहाँ पर आपको select कर लेने हैं आप यहाँ पर इसको भी select कर सकते हैं यहाँ पर क्या किनें, simply इसको आपको select कर लेने, इसके बाद यहाँ पर आपको next पर click करने, नेकस पर click करने के बाद इस तरह से window open हो जाएगा, इसके बाद आपको क्या करने के बाद यहाँ पर अपडेट driver को पर आप क्लिक कर दीजेगा इसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा ब्राउज कंप्यूटर अप डिवाइस इसके बाद आपको क्लिक करने हैं किलिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करने हैं यहाँ पर आपको क्लिक करने हैं किलिक करते है इसको आवसलेट कर लेंगा यदि डिखेंगे अपको यह इसको अपो आपको यह की जैए nehmen इनक्सेट Rica ऽोगे करने के बाद यहाँ पर करने के बाद के मैं के में कैमरा वापस आज जाएगा यादे missing होगा तो इसके बाद आपको क्या किने इसको यहां से डिलिट कर दिजएगा यहां पर आपको क्लिक कर दिने इसके बाद यहां पर आपको क्लिक करके यहां से इसको डिलिट कर दिने इसके बाद आपको केस में यहां पर कैमरा दिखना शुरू हो जाएगा तो इस तरह से तो आपको क्या करने यहां पर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से विंड़ ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको क्लिक करके PC को में भाद आपको केस में जो यह पॉलम था यह पॉलम सॉल हो गया होगा तो इस तरह से आप इस पॉलम को फिक्स कर सकते हैं और प्लीज गयाइड चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेेर करें थैंक्यू